अस्सलामुअलैकुम। आज की मज़ेदार पीनट बटर की रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ, जो कि मेरी एक बहुत प्यारी सी दोस्त ने मुझे फरमाइश की थी।
तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हमने one and half cup all purpose flour लिया, जो कि वन एटी ग्राम के करीब है। हाफ़ टी स्पून इसमें हमने सॉल्ट डाला और हाफ़ टी स्पून हम बेकिंग पाउडर डालेंगे। ऑल पर्पस फ्लोर को हम लोगों ने छानना ज़रूर है फ्रेंड्स। तो साथ इसमें जो इस तरह थोड़ा सा इसको फेंट लें सूखे सूखे को तो इसमें जो बेकिंग पाउडर और सॉल्ट है वो अच्छे से जो सा मिक्स हो जाएगा और ये और हल्का हो जाएगा। इसके बाद हाफ़ कप हमने इसमें बटर डाला, जो कि सिक्सटी सेवन ग्राम बनता है, और वन कप हम इनमें पीनट बटर डालेंगे, जो कि टू फिफ्टी ग्राम बनता है। ठीक है, ये दोनों जो है ना वो रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। इसको हमने पहले थोड़ा सा बीट लेना है, हल्का सा बीट लेंगे ताकि जो सा है ना ये हमें पता चल जाए कि ये दोनों चीज़ें जो है ना वो आपस में काफ़ी हद तक मिक्स हो चुकी हैं। साथ ही इसमें हमने वन टीस्पून वनीला एसेंस डाल दिया और वन लार्ज एग इसमें हमने डालना है। और लार्ज एग डाल के इसको हमने तब तक फेंक फेंटना है जब तक ये जो है ना वो एक अच्छा स्मूथ सा ना जो हमारी डो बन जाए लिक्विड की ना। ये देखें हमारा थोड़ा सा क्रीमी क्रीमी सा हो गया, आपको फील भी होगा इसमें ना। उसके बाद हमने इसमें हाफ़ कप जो है वो वाइट शुगर डालनी है जो कि हंड्रेड ग्राम के करीब है। इसी तरह हमने इसमें हाफ़ कप जो है ना वो लाइट ब्राउन शुगर डालनी है, वो भी हंड्रेड ग्राम के करीब है। अगर आपके पास ब्राउन शुगर नहीं है तो उसकी जगह आप वाइट शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ब्राउन शुगर यूज़ करें तो उससे टेस्ट अच्छा हो जाता है। इसको भी हमने अच्छी तरह जो है ना इसमें फेंट लेना है। ये देखें अच्छी तरह हमारी जो है ना वो बीट हो गई है, थोड़ा हल्का हो जाता है, फ्लफी फ्लफी सा हो जाता है। मेरा जो पीनट बटर था उस वो थोड़ा सा दानेदार था, इसीलिए इसमें जो है ना वो हल्के हल्के से दाने से फील हो रहे हैं। अब जो ऑल पर्पस फ्लोर हमने मिक्स करके रखा था उसके अंदर हम ये पीनट बटर और सिंपल बटर का जो मिक्सचर हमने बनाया था वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स बिल्कुल जो इंग्रेडिएंट्स है ना इसी तरह डालिएगा, नहीं तो फिर बाद में आप ये ना कहें कि आपके जो है ना वो मज़े के नहीं बने और उनकी शेप सही नहीं थी, इस तरह के प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। तो ये जो है ना हमने इसमें जो ऑल पर्पस फ्लोर डाला, पहले मैंने हाफ डाला और उसके साथ इसको ना बीट कर लिया, फिर बाकी का हाफ डाला और उसको उसके साथ हमने बीट कर लिया। जब ये थोड़ा सा ज़रा लगे ना कि बीटर से ज़्यादा ज़ोर लग रहा है, सख्त हो रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है मैदा डाला ना, तो इसको हमने हाथ से गूंद देना है। गूंदने से मुराद हाथ अच्छी तरह हमने मिक्स कर लेना है और ये देखें कितना खूबसूरत हो गया है। इसको तकरीबन हमने थर्टी मिनट्स के लिए हम इसको रखेंगे फ्रीज़र में, सॉरी फ्रिज में, और उसके बाद हम इसके जो है ना वो बिस्किट बनाएंगे। ये देखें अब ये हमारा काफ़ी हद तक जो है ना वो, क्योंकि बटर है वो थोड़ा सेटल हो जाता है अच्छी तरह ना। अब इसको जिस शेप में आप बनाना चाहें तो उसमें बना सकते हैं। दोनों हाथों से अच्छी तरह मसलें ताकि इसमें क्रैक्स आपको ना नज़र आएँ।
और मैंने इसको राउंड शेप में बनाना है। ये देखें कितनी खूबसूरत इसकी जो सी है ना वो राउंड शेप बन चुकी है। अगर आपको ज़्यादा पतले पसंद हैं तो आप इसको ज़्यादा पतले कर सकते हैं, लेकिन ये कि टेस्ट बहुत अच्छा सा बन गया था। अब हमने 170 डिग्री पर जो है ना ओवन प्री हीट होने रख दिया है। जब तक मैं अपने कुकीज़ बनाती हूँ उतनी देर हमारा जो है ना वो ओवन प्री हीट हो जाएगा और सारे कुकीज़ हमने अपने इसी तरह बना लेने हैं। ये देखें गाइस हमारे खूबसूरत से जो है ना ये हमने जिस ट्रे में बनाना है उसमें रखना है और इसके नीचे बटर बुटर लगाने की या इसको ग्रीस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बटर पीनट बटर और दूसरा बटर जो है ना वो ऑलरेडी इसमें है। तो ये इसके हम मैं आपको दो तरह बताती हूँ, लेकिन मुझे जो है ना वो पीनट लगा के ज़्यादा अच्छे लगे थे। नाइफ़ के साथ इस तरह भी हम शेप दे सकते हैं और बिस्किट्स के ऊपर जो है ना वो पीनट लगा सकते हैं। बिस्किट के ऊपर पीनट लगा लें तो वो बाद में ज़्यादा अच्छे लगते हैं और एक पीनट बटर की जो है ना वो बताए बगैर भी लुक आ रही होती है कि ये पीनट बटर्स हैं। ठीक है, दोनों तरीके से बनाए जा सकते हैं, लेकिन ये है कि मुझे ऐसे पसंद थे। इनको मैंने पंद्रह मिनट जो है ना वो ओवन में रखा वन एटी डिग्री पर। जो जिसके ऊपर बटर नहीं लगाया था उसको मैंने ज़रा कम बेक किया और जिसके ऊपर पीनट लगाया था उसको मैंने थोड़ा सा ज़्यादा किया क्योंकि मुझे थोड़े से ज़रा ज़्यादा ब्राउन ब्राउन से पसंद थे। अंदर से दोनों ही बहुत अच्छे पक चुके हैं। ये देखें कितने अच्छे और क्रिस्पी से बन चुके हैं, ना ये बहुत हार्ड है और ना बहुत नरम। वीडियो पसंद आई हो तो मेरे लाइक चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिए।
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।